Question, which of the following is correct match. तो भाई देखो, यहाँ पर अगर अपन बात करें तो मैं इस पार्ट को बोल सकता हूँ, ये जो पूरा पार्ट है आ, सेंट्रल या स्टील रीजन, ठीक है, सेंट्रल रीजन या स्टील रीजन या सेंट्रल सिलेंडर भी इसको बोलते हैं। अब सेंट्रल सिलेंडर या स्टील का जो सबसे आउटर पार्ट होता है वो होता है यहाँ पे आ, सबसे पहले हमारे पास पेरिसाइकल। तो ए उसी एक लेयर को पार्ट को शो कर रहा है, तो ये तो हो जाएगा पेरिसाइकल। ये हमारा वेस्कुलर टिश्यू हो गया, bundle, vascular bundle. Vascular bundle की अगर बात करें तो वेस्कुलर बंडल के बीच में जो टिश्यू होता है उसे बोलते हैं इंटरफेसिकुलर जो है टिश्यू या इंटरफेसिकुलर कैम्बियम यहाँ पे बनती है। सी जो है वो एक सेंटर पार्ट को जो है शो कर रहा है और सेंटर में हमेशा पिथ होती है भाई, ठीक है। डी जो है वो हमारे पास यहाँ पे शो कर रहा है कि जो वेस्कुलर बंडल है, वेस्कुलर बंडल का आउटर पार्ट, और वेस्कुलर बंडल का जो आउटर पार्ट है वो हमेशा पेरिफेरल पार्ट जो है वो हमेशा होता है फ्लोएम, और सेंट्रल पार्ट जो है वो होता है हमेशा जाइलम। तो इसी सीक्वेंस में इसको हम देख लेते हैं। पेरिसाइकल होगा, फिर इंटरफेस, हाँ, इंटरफेसिकुलर, तो यहाँ पर ए इंटरफेसिकुलर दे रखा है, नहीं हो सकता भाई, इंटर, इंट्राफेसिकुलर दे रखा है, नहीं हो सकता। पेरिसाइकल दे रखा है, ये पेरिसाइकल दे रखा है, दोनों में से आंसर बिल्कुल हमारा होगा। सेकंड जो बी है वो इंटरफेसिकुलर है, तो इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, इसमें पिथ दे रखा है, तो भाई ये पिथ की वजह से रोंग हो जाएगा तो हमारा आंसर चला जाएगा बिल्कुल सही। तो पेरिसाइकल, इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, पिथ, बिल्कुल पिथ है, और डी जो है प्राइमरी फ्लोएम है, तो प्राइमरी फ्लोएम है, बिल्कुल सही बात है, हमारा सीक्वेंस यहाँ पे मैच करता है।